Hi guys, this is Vibhor, welcome back to my YouTube channel. तो गाइज मैं आज आपसे एक uh, काफ़ी कॉमन टॉपिक के ऊपर बात करूंगा uh, जो आपने बहुत सुना होगा uh, अपने बड़ों से या काफ़ी कॉमन पीपल से ही आपने बात सुनी होगी। जो रेगुलर gym गोअर है वो तो आपको ये बात कभी बोलेगा नहीं, लेकिन बड़ी एक ये काफ़ी कॉमन मिथ है जो आपने सुना होगा अपने आसपास ही कि जब आप whey protein लेते हैं तब तक तो आप ठीक रहेंगे। ये बड़ी कॉमन सी बात है, इसी मतलब यही कहा जाता है कि जब तक आप whey protein ले रहे हैं तब तक तो आप सही रहेंगे, जब whey protein आप छोड़ देंगे तो आपकी जितनी भी मसल है वो लूज हो जाएगी। कोई बोलता है कि मसल लटक जाएगी, कोई कह, कहता है कि स्किन लूज हो जाएगी। तो देखो गाइज, आज मैं इस मिथ को बर्स्ट कर देता हूँ। तो होता यह है, सपोज आपने whey protein के दो स्कूप लिए एक दिन में, अब वो जो दो स्कूप whey protein है उसके अंदर मान के चलो कि 50 ग्राम वे प्रोटीन, 50 ग्राम प्रोटीन है दो स्कूप्स के अंदर। यूजुअली 30 ग्राम्स का स्कूप होता है, उसमें 25-24 ग्राम ऐसा प्रोटीन होता है। तो आपने 50 ग्राम प्रोटीन उससे ले लिया। अब होता यह है, जब आप उस प्रोटीन को बंद कर देते हैं तो प्रोटीन एक न्यूट्रिशन है, ठीक है। 50 ग्राम प्रोटीन चाहे आप अंडों से ले, चाहे अपना ये चिकन से ले या सोयाबीन से ले, 50 ग्राम प्रोटीन 50 ग्राम प्रोटीन है। बॉडी को नहीं पता कि वो whey protein से आ रहा है, चिकन से आ रहा है, एग्स से आ रहा है, कहाँ से आ रहा है, ठीक है। तो आपने वो 50 ग्राम प्रोटीन अगर अपनी डाइट से पूरा कर लिया और whey protein बंद कर दिया, आपकी मसल के ऊपर किसी भी तरह का कोई असर नहीं पड़ेगा, ठीक है। दूसरी बात यह है कि उस प्रोटीन के अंदर कितनी कैलोरीज हैं। सपोज करते हैं हम 150 कैलोरी एक स्कूप में है, तो 300 कैलोरी दो स्कूप में होगी। तो जब आप वो 300 कैलोरी कम करेंगे, ठीक है, तो आपकी डाइट से 300 कैलोरी कम हो गई। अगर वो आप कैलोरी फूड से ले लेते हैं, होल फूड से ले लेते हैं, अगर उसको पूरा कर लेते हैं तो भी आपकी मसल लॉस नहीं होगी। मसल लॉस कब होगी? जब आपने whey protein लिया लेकिन उसके बाद कुछ भी और चीज ऐड नहीं की, उस दो, जो दो आपके, जो वो आपके दो स्कूप थे उसकी जगह आपने और कुछ भी ऐड नहीं किया, तब हाँ आपको थोड़ा सा मसल लॉस देखने को मिल सकता है। लेकिन वो भी डिफरेंस इतना ज्यादा बड़ा नहीं होगा जितना इसका हवा बना रखा है कि यार अगर आपने whey protein छोड़ दिया या कोई सप्लीमेंट छोड़ दिया तो उसके बाद आपका मसल लॉस हो जाएगा। देखो, आपकी, आपको सप्लीमेंट कब लेना चाहिए? जब आपकी बॉडी के अंदर किसी भी तरह की कोई न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी होती है, ठीक है। अगर आपकी बॉडी को उस 50 ग्राम प्रोटीन की रिक्वायरमेंट है और वो आप अपने न्यूट्रिशन से पूरा, मतलब अपनी डाइट से पूरा नहीं कर पा रहे हो, तो आप whey protein ऐड करते हो। जब आप उस whey protein को बंद कर देते हो और उसको डाइट से पूरा नहीं कर पा रहे हो, तो हाँ आपके अंदर न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी जरूर होगी और उससे उससे आपका प्रोटीन कंटेंट कम होगा, जिस वजह से आपका मसल लॉस थोड़ा सा आपको देखने को मिलेगा। तो घूम फिर के बात ये आती है कि अगर आप whey protein ले रहे हैं और उसके बाद अगर कोई सेम ही क्वांटिटी में आप न्यूट्रिशन ऐड कर देते हैं तो आपका किसी भी तरह से कोई मसल लॉस नहीं होगा। बिल्कुल मत डरिए, आप बिल्कुल फ्री होकर whey protein यूज़ कर सकते हैं। बहुत अच्छा सप्लीमेंट है, काफ़ी सेफ सप्लीमेंट है। हाँ, इससे कन्वीनियंस ऐड हो जाती है कि आप अपना, जैसे अगर आप चिकन खा रहे हैं तो आपको वो 100 ग्राम चिकन खाना पड़ेगा उतना प्रोटीन पूरा करने के लिए। अब डेली डेली आप खाते रहेंगे तो वो थोड़ा सा कई बार वैसे तो होल फ़ूड बेटर ही होता है हमेशा whey protein से, लेकिन एक कन्वीनियंस का फैक्टर आ जाता है whey protein में। और खैर whey protein खुद भी काफ़ी सुपीरियर सोर्स ऑफ प्रोटीन है, तो आप बिल्कुल ले सकते हैं whey protein. ऐसा कुछ नहीं है कि आपकी खाल लटक जाएगी, ऐसा तो बिल्कुल भी नहीं है कि आपकी खाल लटक जाएगी, आपका कोई मसल लॉस हो जाएगा। तो अगर ये वीडियो किसी भी तरह से आपको यूज़फुल लगी हो तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thank you.